Hello friends, welcome to NAMI kA KITCHEN। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही क्विक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बहुत ही हेल्दी भी होता है और झटपट बन भी जाता है। कभी-कभी आलस आता है अलग से दाल चावल बनाने के लिए, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। फ्रिज में जितनी भी सब्जियां हैं उनको आप यूज़ कीजिए। तो आज मेरे फ्रिज में क्या-क्या सब्जियां थी चलिए देखते हैं। तो मेरे फ्रिज में आज पड़े थे मशरूम्स। तो मैंने सोचा अलग से मशरूम बनाने से अच्छा है क्यों ना फ्राइड राइस ही बनाया जाए। और जब तक मशरूम को क्लीन करेंगे, साफ़ करेंगे, तब तक मैंने चावल चढ़ा दिया था और चावल मेरा बनकर रेडी था। तो चलिए देख लेते हैं मशरूम हमको साफ़ कैसे करना है। मशरूम को साफ़ करने के लिए आप एक चाकू ले लीजिए या हाथ से भी आप इनके छिलके को निकाल सकते हैं, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट और डेलिकेट होते हैं। तो मैं चाकू से इनके छिलके को निकाल रही हूँ। इनको निकालना ज़रूरी है क्योंकि थोड़ी गंदगी लगी रहती है। बहुत लोग इसको धोते नहीं हैं, खा, सूखे या गीले कपड़े से इसको पोंछ लेते हैं, लेकिन मैं इनके छिलकों को अच्छे से उतार रही हूँ। देख सकते हैं आप कैसे उतार रही हूँ। इनको उतारने के बाद मैं फिर इनको पानी से अच्छे से धो भी लेती हूँ। पता नहीं ये कहाँ से आया है, तो थोड़ा बहुत धूल तो लगेगा ही हवा में, तो इसलिए साफ़ कर लेना बेहतर है। छिलकों को उतारने के बाद मैंने क्या किया, इनको पानी में थोड़ा सा अच्छे से डाल के हल्के हाथों से इनको धो लिया। दो एक बार धोने के बाद इनको मैं पीसेस करके मैंने इनको चॉप कर लिया था। बहुत ज़्यादा हम इनको नहीं धोएंगे क्योंकि ज़्यादा गंदगी इसमें कुछ लगा नहीं रहता है। तो थोड़ा सा फटाफट धोकर इसको मैंने पानी से निकालने के बाद इनको मैंने चॉप कर लिया। चॉप भी बहुत बड़ा छोटा-छोटा पीस नहीं करेंगे, बस स्लाइस स्लाइस कर लेंगे इसको। स्लाइस करने के बाद अभी चलिए हम अपना फ्राइड राइस तैयार करते हैं। फ्राइड राइस के लिए मैंने एक बड़ा कढ़ाई ले लिया, उसमें मैंने बटर डाल दिया। बटर या घी डालते हैं ना फ्राइड राइस बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। और ये बटर जल ना जाए इसीलिए रिफाइंड डालना बहुत ज़रूरी है। हल्का सा रिफाइंड डाल दिया मैंने और इनको अच्छे से मैंने गरम गरम कर लिया। और ये गार्लिक है, ये चॉप्ड गार्लिक है, तो गार्लिक से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्राइड राइस का या चाउमीन कुछ भी बनाए ना आप चाइनीज़ फूड, तो शुरू में आप थोड़ा गार्लिक डालकर इसको थोड़ा सा भून लीजिए। एक मिनट के लिए भुनने के बाद मैंने इसमें प्याज डाल दिया और फ्रेंच बीन्स सबसे ज़्यादा टाइम लेता है पकने के लिए, इसलिए मैंने फ्रेंच बीन्स भी इसमें डाल दिया। थोड़ा सा गाजर भी उसी में ही था। और सब्जियां आप अपने मुताबिक दे सकते हैं, आपके फ्रिज में जो भी सब्ज़ी है उन सबको आप डाल सकते हैं। फूल गोभी डाल सकते हैं, आप मटर डाल सकते हैं, आप काफ़ी कुछ आप इसमें डाल सक-, डाल सकते हैं। तो अभी मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया क्योंकि फ्रेंच बीन्स ताकि जल्दी से पक जाए। अब इनको मैं पाँच से छः मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी। देख सकते हैं इससे कलर चेंज हो गया है। ये कम से कम मैंने छः सात मिनट तक इसको अच्छे से फ्राई किया है, तब जाकर ही फ्रेंच बीन्स पकता है। और कैप्सिकम में मैंने green, yellow, red bell pepper तीनों ही ले लिया था क्योंकि मेरे पास सभी तीनों ही था। और इनको भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी। बहुत देर तक फ्राई नहीं करना है, कैप्सिकम को हमको ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो ये अपना कलर ही छोड़ देगा। अब साथ ही साथ मैं इसमें मशरूम्स जो मैंने पीसेस करके रखे थे उसको भी मैं डाल दूँगी और इनको सबको अच्छे से मिक्स करके फ्राई करेंगे हम।
और इसी का एक मिक्स वेज भी बन सकता है। आप चाहें तो इसको as as a mix veg भी खा सकते हैं रोटी या पराठे के साथ। तो ये देखिए कितना बढ़िया मिक्स वेज बनकर तैयार है। तो लेकिन आज मैं फ्राइड राइस बना रही हूँ तो इसको मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। थोड़ी देर तक तुमको फ्राई करना है, पाँच छः मिनट तक फ्राई करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम में। अब ये जो मशरूम है, ये अपना पानी रिलीज़ कर देगा, क्योंकि ये फुल ऑफ़ मॉइस्चर होता है। ये देख सकते हैं, पूरा पानी छोड़ दिया है मशरूम ने। तो अभी हम साथ ही साथ क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे और ये है मीट मसाला पाउडर या आप गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। बाकी आपको कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ये दो चीज़ ही आपका खाने का जो फ्राइड राइस का जो टेस्ट है ना, वो बढ़ा देगा। तो अच्छे से मैंने इसको फ्राई कर लिया। आप देखेंगे कि ये तेल छोड़ना शुरू कर देगा। तो तभी हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। और चावलों को आप कोशिश करें कि दोपहर का चावल ले लीजिए रात को बनाने के लिए और रात का चावल ले लीजिए नेक्स्ट डे बनाने के लिए तो उससे ज़्यादा अच्छा होगा। क्योंकि मैं दोपहर को बना रही हूँ, ऑल ऑफ़ अ सडन मन किया फ्राइड राइस खाने का तो एक घंटे पहले ही मैंने चावल बनाए थे। तो मैंने फ़ैन के नीचे रख दिया था बनाने के बाद ताकि ये थोड़े ठंडे हो जाए, क्योंकि गर्म में क्या होगा ना, थोड़े चिपचिपे हो जाते हैं। और बाकी तो ये अभी एक घंटा से ऊपर हो चुका था, फ़ैन के नीचे मैंने रख दिया था तो ये ठंडा हो गया है अच्छे से। और इनको मैं मिक्स कर लूँगी। अच्छे से हल्के हाथों से आप इनको मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद आप देख लीजिएगा कि इसमें नमक कहीं कम तो नहीं है। अगर नमक कम है तो हल्का सा नमक ऊपर से आप छिड़क दीजिएगा। और हमारे ये फ्राइड राइस बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। आप दोपहर को इनको सर्व कीजिए, रात को खा लीजिए। बहुत ही हेल्दी क्योंकि इसमें इतने सारे वेजीज पड़े हैं। आप इनको सफ़र के लिए भी ले जा सकते हैं या आप बच्चों को आप टिफ़िन में भी इसको पैक करके दे सकते हैं। तो ये बस बिल्कुल बनकर रेडी था। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। अपने घर में इसको ज़रूर बनाइएगा। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। मैंने थोड़े सैलड के साथ इसको सर्व कर दिया विद सम स्प्राउट्स। तो आप भी इसको ऐसे ही एंजॉय कीजिएगा और इसके साथ और कुछ भी नहीं चाहिए। So thanks for watching my video.